Hello students, welcome back to my channel जिसका नाम है A.k study point. और आज हम स्टडी करेंगे B.SC 1st year 1st semester Fungi के मोस्ट इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव questions के। ये जो भी मैं आपको ये क्वेश्चंस कराऊंगी इसमें से ही आपको एग्ज़ाम में क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो I hope video आपको पसंद आएगा। वीडियो को ध्यान से देखें एंड समझें। तो आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, निम्नलिखित में से स्मट स्मट कवक कौन सा है? स्मट कवक यानी कि Fungi. इसके पहले मैंने आपको एल्गी के सारे क्वेश्चंस आंसर मैंने करवा दिए थे, एग्जाम में आपको वहाँ से भी देखने को मिलेंगे एंड फंगा, Fungi से आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे। तो नेक्स्ट देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से स्मट कवक कौन सा है? यानी कि ये Fungi है, ये है Ustilago. Ustilago एक स्मट कवक Fungi है, यानी कि स्मट, स्मट Fungi है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Ustilago में बेसिडियो स्पोर्स उत्पन्न होता है, यानी कि Ustilago जो कि एक Fungi है, इसमें जो बेसिडियो स्पोर्स होता है वो कहाँ से उत्पन्न होता है? ये होता है प्राथमिक कवक सूत्र यानी कि प्राइमरी फंगल फिलामेंट से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हेट्रोथैलिज्म। हेट्रोथैलिज्म को हिंदी में कहते हैं विषम जालिकता, पाई जाती है किस में पाई जाती है? यानी कि हेट्रोथैलिज्म ये पाई जाती है Ustilago में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Ustilago द्वारा उत्पन्न रोग को स्मट कहा जाता है क्योंकि, क्यों कहा जाता है? आ, ये इसलिए कहा जाता है कवक काले रंग के स्पोर का समूह उत्पन्न करता है, यानी कि इसके जो Fungi होते हैं वो ब्लैक कलर के स्पोर्स का जो ग्रुप होता है, यानी कि ब्लैक कलर के छोटे-छोटे ये स्पोर्स होंगे, इनका एक ग्रुप होगा, यानी कि इस तरीके का ग्रुप प्रेजेंट होगा, ये ब्लैक कलर का होगा। तो इस वजह से ही, इस वजह से ही Ustilago द्वारा उत्पन्न रोग को स्मट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गन्ने का विप स्मट रोग किसके द्वारा होता है? विप स्मट रोग ये होता है Ustilago स्टेमिनिया के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गेहूं का अनावृत कांड किसके द्वारा होता है? ये होता है Ustilago ट्रिटिसी के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवक यानी कि Fungi जो एक परपोषी पर पूर्ण जीवन व्यतीत करता है, यानी कि परपोषी किसी भी होस्ट पर अपनी पूरी लाइफ स्पेंड करता है, क्या कहलाता है? ऑटोसियस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Ustilago सदस्य है, किसका सदस्य है? बेसिडियोमाइसिटीज का। Ustilago बेसिडियोमाइसिटीज का मेंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस रोग के लक्षण केवल पुष्प क्रम पर दिखाई देते हैं, यानी कि इन्फ्लोरिसेंस पर दिखाई देते हैं, ये होते हैं स्मट। नेक्स्ट क्वेश्चन, Puccinia के पर, परपोषी पौधे कौन से हैं, यानी कि होस्ट प्लांट कौन सा है? ये है गेहूँ और बारबेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, परपोषी पौधे पर Puccinia के क्या लक्षण होते हैं, यानी कि होस्ट प्लांट पर Puccinia की जो Puccinia जब इसमें एंटर कर जाएगा तो कैसे पहचानेंगे, उसके लक्षण क्या होंगे? ये होते हैं पस्टुलेज, यानी कि ब्राउन पस्टुलेज, भूरे पाउडरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Puccinia किस वर्ग के अंतर्गत आता है? Puccinia किस क्लास के अंतर्गत आता है? ये आता है बेसिडियोमाइसिटीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Puccinia है एक मैक्रोसाइक्लिक कवक, ये एक मैक्रोसाइक्लिक Fungi है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Puccinia में यूरिडोस्पोर्स होते हैं, डाइकैरियन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, Puccinia में कौन सा बीजाणु बारबली यानी कि बारबेरी, यहाँ पे ये गलत लिखा है, बारबेरी आप लोग कर लेंगे, के प्लांट को संक्रमित करता है, ये होता है बेसिडियो स्पोर्स। क्या होता है? Basidio spores. Next question, Puccinia में यूरिडोस्पोर्स किससे उत्पन्न होते हैं? ये होते हैं बेसिडियो स्पोर्स से ही यूरिडोस्पोर्स उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैक्रोसाइक्लिक रस्ट किस कवक को कहा जाता है? मैक्रोसाइक्लिक रस्ट किस कवक को कहा जाता है? ये कहा जाता है जो केवल एक परपोषी पर ही जीवन व्यतीत करते हैं, यानी कि एक होस्ट पर ही अपनी लाइफ साइकिल पूरी कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बायोलॉजिकल स्पेशलाइजेशन किस कवक के लिए प्रयुक्त होता है? ये होता है कई प्रकार के आधारों पर उग सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Puccinia ग्रेमिनिस में लैंगिक प्रजनन कहलाता है। Puccinia ग्रेमिनिस में जो लैंगिक प्रजनन होता है वो डाइकैरियोटाइजेशन कहलाता है, डाइकैरियोटाइजेशन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रस्ट रोग उत्पन्न होता है किसके द्वारा? यूरिडीनेल्स के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब कवक को जीवन पूर्ण करने के लिए एक से अधिक परपोषी की आवश्यकता होती है तो ये कहलाता है हेट्रो, हेटेरोसिज्म। यानी कि जब एक होस्ट से उसकी लाइफ साइकिल कंप्लीट नहीं होती है तो वो दूसरे होस्ट पे ही जाकर के अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करता है। मतलब एक या एक से अधिक होस्ट में जब अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करता है तो उसे हेट्रोसियस, हेट्रोसियम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेहूँ का काला रस्ट उत्पन्न होता है किसके द्वारा होता है? ये ब्लैक रस्ट डिसीज होती है, एक रोग होता है काला रस्ट रोग। ये किसके द्वारा होती है? ये Puccinia ग्रेमिनिस के द्वारा होती है। यानी कि पी, पी का मतलब है Puccinia और ग्रेमिनिस के द्वारा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह एक सेकेंड, एक सेकेंड, Puccinia ग्रेमिनिस के लिए कौन सा वाक्य गलत है? यानी कि यह गेहूँ का कवक परजीवी है, ये तो सही है, ये गेहूँ में ही परजीवी है। एंड यह तने एवं पत्तियों पर यूरेडोस्पोर्स एवं टीलियोस्पोर्स पर बनता है, बिल्कुल सही। एंड टीलियो, टीलियोस्फेट गेहूँ को संक्रमित कर सकते हैं, ये गलत है। तो यानी कि यही क्वेश्चन सही हो जाएगा, यही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यूरोडोस्पोर्स गेहूँ को संक्रमित कर सकते हैं, ये तो सही है, तो यानी कि यही गलत है, यानी कि यही क्वेश्चन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, Puccinia की एसिडियल अवस्था उत्पन्न होती है बारबेरी की पत्तियों की निचली सतह पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Puccinia में अर्धसूत्री विभाजन किसके द्वारा होता है, किसमें होता है? मतलब बेसिडियम में अर्धसूत्री विभाजन या मियोसिस डिवीजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Puccinia यानी कि गेहूँ का रस्ट में स्पोर उत्पन्न होने का क्रम है। तो ये होता है, सबसे पहले होते हैं uredospores, you sorry aeciospore, second है यूरिडोस्पोर्स, थर्ड है टीलियोस्पोर एंड बेसिडियोस्पोर एंड फाइव है पिक्नीडियोस्पोर। इसे टेलियोटोस्पोर भी कहते हैं। तो फर्स्ट है aecio, basidio, teleuto, basidiospore and pycnidiospore. इसमें इस क्वेश्चन में आप I am P कर लेंगे, यानी कि ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में कौन सा हेट्रोसियस कवक है? ये है Puccinia. नेक्स्ट क्वेश्चन है, your, uredospore किस में पाया जाता है? ये पाया जाता है Puccinia में। Puccinia का ओल्ड टेलियोटोस्पोर होता है, ये होता है डिप्लॉयड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Puccinia के कौन से स्पोर गेहूँ को संक्रमित करते हैं? ये होते हैं यूरिडो स्पोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस कवक में बटन स्टेज पाई जाती है? ये पाई जाती है Agaricus में बटन स्टेज पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Agaricus का आर्थिक महत्व होता है। Agaricus एक ऐसा, एक ऐसी Fungi है जिसे भोजन के रूप में प्रयोग किया जाता है, यानी कि भोजन के रूप में इसे खाया भी जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फेरी रिंग में प्रजनन होता है, ये होता है स्पोर्ट्स द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, <coughs> मशरूम, मशरूम है क्या है? एक सेप्रोफाइटिक है या मृतोपजीवी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गिल्स दिखाई देते हैं, ये दिखाई देते हैं Agaricus में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बेसिडियो स्पोर प्रमुख गुण है। बेसिडियो स्पोर का प्रमुख गुण है, आ, स्पोर का प्रमुख गुण है मशरूम का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समांतर व्यवस्थित कवक सूत्र बनाते हैं, हाइमीनियम बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमिगत यानी कि अंडरग्राउंडेड, भूमि के नीचे सूत्रों की बनी जड़ समान होती हैं, राइजोमार्फ के समान होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा सेप्रोफाइट है? ये है Agaricus, ये एक सेप्रोफाइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये क्वेश्चन देखना है फिर से एक बार। निम्नलिखित में कौन सा सेप्रोफाइट है? ये है Agaricus, एक सेप्रोफाइट Fungi है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा मनुष्यों के भोजन में काम आता है? Agaricus, ये मैंने अभी आपको बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन, Agaricus में किस कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन होता है, यानी कि मियोसिस डिवीजन किस सेल्स में होता है? ये होता है बेसिडियम में मियोसिस डिवीजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Agaricus में फ्रूटिंग बॉडी किसकी बनी होती है? ये बनी होती है सेकेंडरी माइसीलियम से या द्वितीयक कवक जाल से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Agaricus के फलनकाय में बेसिडिया कहाँ उत्पन्न होते हैं? यानी कि फ्रूटिंग बॉडी बनती है गिल्स पर। कौन सा खाया जाने वाला कवक है? अभी मैंने बताया Agaricus. नेक्स्ट क्वेश्चन, मशरूम है खाने योग्य कवक। मशरूम एंड Agaricus ये एक इडेबल Fungi है, यानी ये खाने में प्रयोग की जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मशरूम में भूरे गिल्स का काम क्या है? ये होते हैं, इन पर स्पोर्स होते हैं जो प्रजनन में सहायक होते हैं। मतलब भूरे गिल्स का काम क्या होता है? इन ये प्रजनन में हेल्प करते हैं, यानी कि रिप्रोडक्शन में हेल्प करते हैं और इन पर स्पोर्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Agaricus में मिलने वाली अम्ब्रेला शेप कप को कहते हैं, बेसिडियम कहते हैं। आप कमेंट करके बताएंगे, खाने वाली Fungi के नाम बताएंगे, कौन कौन सी Fungi होती हैं जो खाने में प्रयोग की जाती हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और सेकंड आप आंसर देंगे, यानी कि Puccinia, Puccinia में कितने स्पोर पाए जाते हैं और कौन-कौन से पाए जाते हैं, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। और इसके आगे जो मैंने सीरीज चलाई थी, यानी कि एल्गी, एल्गी ये सेकंड है, यानी कि, एल्गी के दो पार्ट आए थे, ये थर्ड है Fungi की। Fungi से ही यहीं से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। यहाँ पर मैंने आपको Fungi के बारे में बताया, Ustilago, Puccinia and Agaricus ये आपकी जो Fungi है यहाँ पर ये कंप्लीट होती है। इनसे आने वाले जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाते हैं। इसके अलावा जो थोड़े बहुत रह गए हैं वो मैं आगे वाले वीडियो में करवा दूँगी। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.